आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे मेरा नाम है सिद्धान तक नहीं हो तरी स्टेडिक लोज पर आपका बहुत बस्वागत है तो दोस्तों आज हम इंडियन प्रिमियर लीग के बारे में बात करेंगे इसको बहुत पहले था हमने बहुत बड़ा cricket फान था नो इन आपके हम इंडियन प्रिमियर लीग अगर बात करते तो ग्रिकेट का सबसे बड़ा फेस्टिवल बोला जाता है तो अभी हम बात करेंगे कि आखिर कर आइप ल का बिजनेस बोड़ल है क्या साथी अरेबिया लगपक 30 बिलियन डॉलर 30 बिलियन डॉलर जो है न वो खर्च करने वाला है कहां पे IPL में यानि कि वो stakes खरीदने वाला है मैं इस डील में इंट्रस्टेट नहीं तो I'm out ठीक है तो बेसिकली यह बहुत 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 बढ़ी चीज है इंडियन प्रीमियर लीग के लिए समझे रहो 30 बिलियन डॉलर is a very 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 big amount एक बिलियन में 100 करोड एक बिलियन डॉलर में कितना 80 रुपे चल रहाए 800 करोड तो आठ तीन जा कितना 24 हजारो करोड 24 हजार करोड इतना आप जादा amount तो आप यह समझो कि पैसा आ रहा है पैसा होगा यह हो रहा है आपके पास भी बहुत पैसा आएगा अगर आप हमाई शांदार पस्नालिटी डेवलेप्मेंट को अवेल करें अगें फिर से हमने एक दिन के लिए बस आज के ल तो पहले तो हम न्यूज देख लेते हैं कि साओधी अरेबिया कहे रहा है कि भाई देखो हम multi billion dollar stake लेने वाले हैं IPL में तीक है अब देखो BCCI के बारे में जानो Board of Cricket Control of India कल ही मैंने आपको बता था कि BCCI के उपर एक FIR हो गई है BCCI 1990s तक BCCI कुछ नहीं था आपको पता है मतलब इनके पास पैसे ही नहीं थे 1983 का जब भारत वर्ल्ड कप जीता तो पैसे जुटाने पड़े थे वहां से लाने के लिए पार्टिय और्गनाईज करने के लिए ऐसा कुछ था इनाम देने के लिए चंदा मांगा गया था लेकिन आज BCCI का जो रिवेन्यो 30,000 करोन से उपर है BCCI दुनिया के सबसे रिचेस्ट स्पोर्ट्स बॉड़ी में से एक है क्रिकेट में सबसे रिचेस्ट स्पोर्ट्स बॉड़ी ICC का पूरा डॉमिनेशन ICC के उपर BCCI का है जो BCCI कहते है वो पत्थर की लकीर पैसा ब पूरगी है 1992 में जब साउथ आफरिका इंडिया आई तीन मैच के लिए तो वहां का जो चैनल था तब BCCI को बला कि हम मैच दिखाने के पैसे देगे तुमको कितने लोगे तो तकरेबन 30,000 डॉलर की BCCI ने मांग कि उन्होंने का कि 40,000 डॉलर एक मैच का देगे तुमको BCC तब BCCI को पता चला भाई, ब्रॉडकास्ट राइट्स भेज के भी पैसे कमाई जा सकते हैं और वहां से फिर पैसे कमाई जाने लगे बड़ फिर भी इतना ज़दा पैसा नहीं आता है देखे BCCI कोई सरकारी बोड़ी नहीं है याद रखेगा वो एक प्राइबेट बोड दिया तो होकी, होकी नहीं है, भारत का कोई नाशनल के महीं नहीं पहली बात तो, तो BCCI के अगर बात करते हैं, तो ये तमिल नाडू रजिस्ट्रेशन बोड के तहट ये रजिस्ट्रेट है, यानि कि एक चैरिटिवर और और बोड़नाईजेशन है, BCCI है, और इसलिए दिक्कत भी है, क्योंकि जहां प्राइवेट आता है, वहाँ पर पैसा, रेवेन्यू, एवरेथ इंकम सब, शायद आगे जाके कुछ हो जाए, दो अधर साथ में IPL आता है, लेकिन उससे पहले इंडियन क्रिकेट लीग आयता, अगर आपको याद होगा, ठीक है, सुबाश जो जी के ओनर है, वो लेके आयता है, इंडियन क्रिकेट लीग, सबसे पहली लीग थी भारत में, बहुत साले प्लेइस इसमें रेजिस्टर्ड हुए, क्रिकेट खेले, बड़ 2009 में इसको बद्द कर दिया गया, क्योंकि BCCI ने बोला, कि जो भी ICL खेलेगा, वो पिर हमार लीगे लेके आएंगे, मुझे आज भी याद है कि उसमें सबसे जदा कोलकाटा नाइट Riders की धूम में जी थी, शारुक खान, कोलकाटा नाइट Riders, मतलब हम सब चाहते थे कि कोलकाटा नाइट Riders जीत हो, पहले मैच पे बिंडन मेक्किलम ने 160 र मारे थे, वो पहला मैच कि हुआ होता क्या है IPL जो है वो कहां से पैसा कमाता है देखिए सबसे पहले तो जो broadcasting rights होती है ठीक है broadcasting right BCCI को पैसे मिलते हैं जैसे अभी जो Tata है वो लगबख साड़े 300 करोड रुपए स्वारी टाटा कहा रहा हूँ यह आपका स्टार स्पोर्ट्स है वो तकरीमन 16,000 करोड रुपए broadcast मतलब देखो first thing है कि IPL कहीं न कहीं तो दिखाया जाएगा किसी ना किसी पर hot star पर दिखाया जाएगा या Zee पर दिखाया जाएगा सूनी पर दिखाया जाएगा तो दिख चैनल पर दिखाया जाएगा वो broadcasting rights तो यह bidding होती है broadcasting rights बेचे जाते हैं तो BCCI को अभी 16,000 करोड रुपए दिये हैं मतलब हर एक सीजन के लगबख कितना 35,000 पाथ साल तक या निकिशा 2023 तक अगले साल प टीम्स को दे देती हैं जाओ एश करो ओके सेकेंड जो स्पॉंसर होते हैं सेकेंड स्पॉंसर कैसे जैसे ताटा IPL वीवो आईपील वीवो ने सारे 400 करोण रुपए दिये थे ताटा ने सारे 300 करोण रुपए दिये ड्रीम 11 हर चीज़ पे ठीक है छक्का मारा तो यह को पैसे मिलते हैं वो भी 50% BCCI रखती है 50% जो है वो टीम्स को दे देती है ठीक है तो यहां से basically पैसे आते हैं फिर tickets को sale करके लेकिन देखे BCCI तो इन दो चीजों से पैसे कमाती है और बहुत हजारो करोर में कमाती है बढ़ टीम्स का क्या देखे टीम्स का average खर्चा जो है एक के टीम का वो 200 करोर के असपास होता है क्योंकि इसमें player की fees आपको देनी है उसकी training हो गई hotel हो गया transportation ये सब आपको देखना है अब देखे टीम का जो पैसा है टीम का असे team sponsors से पैसे कमाती है बाई उनके पूरे आप अगर jealousy पर देखहो तो बहुत सारे sponsors होते है रैट तो team sponsors से पैसे कमाती है साथी साथ tickets जो tickets बिखते हैं उससे पैसे कमाती है। टिकट्स में 80% जो पैसा आता है वो टीम्ष रखती है और 20 पैसा है वो क्रिकेट ओंक एक क्रिकेट अस्वेशन को जाता है। तो यह पूरा का पूरा मैट्स है। आप team कैसे पैसा कमारी है ऐसे कमारी है लेकिन team का खर्चा तो बहुत ज़ादा है बड़ दोस्तों इसमें क्या होता है ना कि stakes dilute होते है ये team टीम नहीं ये पूरी company है बहुत सारी team ने पने stakes dilute की है राजस्थान रोयल्स में पहला IPL जीता पहले IPL में खाली दो ही team profit में थी क different different companies का पैसा लगा है LIC का है Reliance का है बहुत अलग-अलग stakes जो है वो लिये गए है brand value बढ़ते हैं यहाँ पे जैसे team की भी team मा लिजे 50 करोड की है अब आप IPL जीत गए तो वही team 50 into 10 की धाई-जार करोड की हो जाए चिनने सुपर की की brand value 2000 करोड की है तो उस हिसाफ से stakes भी बिखते हैं कल को team बेच नहीं हो तो आपने कितने में खरीती थी कितने में बेच के long term गेम एक तरीके का तो खूब पैसा जो है वहाँ पे चापा जाता है तो IPL एक पैसे चापने की machine है बिलकुल है और players को भी पैसा दिया जाता है जो price money होता है उसमें भी जो 50% है वो owner रखती है 20 करोड का जो भी जीता और 50% जो है वो players को बाग दिया जाता है और उपर से जो bidding में पैसा मिलता ह वो अलग तो यह है पूरा IPL का money model इस तरीके से IPL में पैसा कमाए जाता है तो अगर इतना बड़ा money model है तो भाई बाकी देश क्यों पीछे नहीं तो इसलिए साओधी अरेबिया ने बोला कि काम करते हैं हम इसमें पैसा जो है वो लगाएंगे मौमद बिन सल्मान ने बोला कि भाई देखो अभी जो ये company है ये 30 billion dollar की है ठीक है ना तो यहाँ पे इसको एक holding company बना दो ना IPL को best है अब इसका मतलब different different लोग invest कर पाएंगे जैसे company होती ना different different stake ले ले लेते हैं पैसा लगा देते हैं साओधी अरब देखे इससे पहले भी UAE में IPL हुआ है साओध आफ साओधी अरब पैसे लगाएगी स्टेडियम बनेगा शायद और गल्फ कंट्रीज में अभी खाली अगर आप cricket की बात करें तो पाकिस्तान है बांगलादेश है अफगानिस्तान है क्रिकेट वैसे सब खेलता है लेकि जो तीन important Islamic team है वो कौन सी है यही तीन है अगर साओधी इंटर्स दिखाया था कि सितंबर में देखिए हम जो है वह करना चाहते हैं तो हम पांच बिलियन डॉलर जो है वह इसमें इंवेस्ट करेंगे और उसके बाद जो सौबरेन वेल्थ फण है साओधी अरे वहां से इंवेस्टमेंट होगा और चलो expand करते हैं ठीक है और जैसा स्टाइब पैसे और स्टाइब सब्सक्राइब और उसक चैनल पे और वह लग तो इस ही हम यह देखते हैं कि बहुत ही ज्यादगे यह पैसा एक दम हो गया है तो बिढ़स देख सकते हैं कि यहां पे 6.2 बिलियन डॉलर से सीधा 15.1 मिलियन डॉलर पर मैच तक पहुंचा है तो that's why everyone is interested in, investing in IPL, तो यह लेचर था, और IPL ऐसी बहुत सारी Premier League होती है, English Premier League है, फुटबाल के लिए होती है, बास्केट बाल के लिए होता है, ठीक है, और क्रिकेट के लिए होता है, मेन यहां पे basically, पैसे का खेल, चक्कर बाबो वही है, पैसे का चक्कर, और ठीक भी है, दे पेल में दिक्कत सट्टा बाजी मैच फिक्सिंग क्या रोप सेक्श्वल एलिगेशन करप्षन बहुत ज्यादे आरोब भी लगे ललित मोधी कुद बैटे हैं लंडन में कुदा नहीं रहे वो कुद उनके उपर करप्षन का रोप तो यह हम सब को पता है कि जहां पैसा आता ह है वहाँ पर करप्षन भी आता है कोर्स को जरूर अवेल करें थैंक्यों सो मच